अगर आपके पास भी HDFC Bank का कोई भी क्रेडिट कार्ड है तभी आप सबके लिए बहुत बुरा अपडेट दिया जा रहा है पर्सनली HDFC Bank के द्वारा। सबसे पहले HDFC Bank आप सबको एक नोटिस प्रोवाइड करेगा, चाहे ईमेल आईडी पे हो चाहे आपको एसएमएस के जरिए हो, कहीं भी आपको एक नोटिस प्रोवाइड कर देगा। लेकिन ये नोटिस उनको ही आने वाला है जो अल्टरनेट तरीके से अपने क्रेडिट कार्ड को यूज करते हैं। अल्टरनेट मतलब ये है कि अगर आपका क्रेडिट कार्ड का लिमिट तीस हजार है, अगर आप मंथली में साठ हजार नब्बे हजार लिमिट करके क्रेडिट कार्ड को यूज कर लेते हैं तो फिर आपसे क्रेडिट कार्ड परमानेंटली या तो आपको टेम्पोररी क्रेडिट कार्ड क्लोज हो सकता है। कुछ आपको नोटिस दिखा तो ये नोटिस है जो कि HDFC Bank की तरफ से आपको कुछ इस तरह का आपको मेल पे भी आ सकता है या तो आपको एक एसएमएस भी आ सकता है जिसमें आपको पीडीएफ का एक लिंक भी रहेगा। जब आप उस लिंक पे क्लिक करोगे तो आपका पीडीएफ ओपन हो जाएगा। उसके बाद उस पीडीएफ में लिखा ये रहता है कि सबसे पहले अगर आप एग्जांपल फॉर अगर क्रेडिट कार्ड अगर आपका क्लोज होने वाला रहेगा तो जो पीडीएफ आएगा उसमें ये मेंशन रहता है, उस पीडीएफ में आपको ये लिखा रहेगा कि आप जो क्रेडिट कार्ड को यूज करते हो वो जो टर्म एंड कंडीशन है वो टर्म एंड कंडीशन के खिलाफ क्रेडिट कार्ड को यूज कर रहे हो, क्योंकि आपको टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करना पड़ता है। जब आप क्रेडिट कार्ड अप्लाई करते हो आपको टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना पड़ता है। जब आप टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कर लिए हो तो फिर आप क्रेडिट कार्ड को जो है गलत तरीके से यूज नहीं कर सकते हो। गलत तरीके मतलब ये है कि अगर आप क्रेडिट कार्ड का लिमिट तीस हजार है तो आप एक महीना में सिर्फ तीस हजार ही यूज कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर करते क्या है, बहुत सारा यूजर ये है कि हंड्रेड में से मैं यहाँ आपको फाइव परसेंट को लेता हूँ। फाइव परसेंट क्या करते हैं अपने क्रेडिट कार्ड को, अगर एग्जाम्पल फॉर अगर तीस हजार का लिमिट है तो कुछ पैसा कमाने के लिए क्या करते हैं वो तीस हजार को एक लाख में कन्वर्ट कर लेते हैं और एक लाख अगर वो उसके पास क्रेडिट कार्ड का लिमिट हो गया है तो एक लाख में क्या करते हैं उनको फाइव परसेंट या टू परसेंट के अनुसार से कुछ कैशबैक मिल जाएगा, या दो से तीन हजार रुपया उसको बेनिफिट होता है। तो वो दो तीन हजार रुपया कमाने के चक्कर में इस तरह से काम करते हैं। लेकिन अगर आप वो दो तीन हजार रुपया अगर एक महीना में कमा ही लेते हो तो आपको बेनिफिट ज्यादा नहीं होने वाला है, क्योंकि आपका क्रेडिट कार्ड ज्यादा दिन चलेगा ही नहीं। आपका क्रेडिट कार्ड परमानेंटली या तो आपको टेम्पोररी क्लोज कर दिया जाएगा। अगर टेम्पोररी क्लोज होता है तो फिर यह कार्ड को आप यूज कर भी सकते हो, जो कि फर्स्ट नोटिस रहेगा, तो इसके लिए आपको दोबारा कार्ड आपको अनलॉक कर दिया जाएगा। लेकिन अगर आप बार बार इस तरह से काम करोगे तो आपको क्रेडिट कार्ड को जो है परमानेंटली फिर क्लोज कर दिया जाएगा, ये भी बैंक के द्वारा ही क्लोज किया जाएगा। सबसे पहले बताता हूं, अगर अपने क्रेडिट कार्ड को यूज करना चाहते हो तो सबसे पहले अगर आपको जो भी लिमिट मिला है लिमिट के अंदर ही यूज कीजिए, जो कि कुछ रहता है फिफ्टी परसेंट तक आपका दिया गया है या चालीस परसेंट दिया गया है कैसे आप यूज कर सकते हो, तो चालीस परसेंट ही यूज कीजिए, ना कि आप हंड्रेड परसेंट यूज कर लीजिए। और हंड्रेड परसेंट में भी क्या करते हैं, अगर आप एग्जाम्पल फॉर अगर आज के डेट में पेटीएम पे कुछ ऑफर चलता है या अगर अमेजोन पे कुछ ऑफर चलता है या फ्लिपकार्ट पे कुछ ऑफर चल रहा है, तभी अगर आपको कुछ वहां पर परचेज नहीं करना है तो अपने दोस्त को भी कोई प्रोडक्ट अपने अपने क्रेडिट कार्ड के थ्रू दिला देते हो। सबसे पहले आपका दोस्त तो आपको कैश दे दिया है, लेकिन आप उसमें कुछ कैशबैक अर्निंग कर लिए हो। लेकिन आप यही तरीके से हर एक मंथ फ्लिपकार्ट पे या अमेजोन पे कैशबैक के लिए अगर तीस हजार Credit card का लिमिट है, अगर आप एक लाख तक का शॉपिंग करते रहते हो तो फिर आपका क्रेडिट जो है, आपका जो Credit card है वो परमानेंटली क्लोज हो जाएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि सबसे पहले कैशबैक के जो आपको अर्निंग कर रहे हो वो कैशबैक वाला छोड़ दीजिए, क्योंकि आपको पता है क्योंकि अभी हर एक बैंक में जो है डिवैल्यूएशन हो चुका है। कोई भी एक्सिस बैंक का Credit card चाहे ले लीजिए या अगर आप और एसबीआई Credit card ले लीजिए जो कि Cashback credit card था, उसका भी धीरे धीरे जो है डिवैल्यूएशन कर दिया गया है। तो धीरे धीरे करके आपको डिवैल्यूएशन तो इसका तो नहीं, लेकिन आपका Credit card ही क्लोज कर दिया जाएगा, क्योंकि अभी बैंक भी समझता है ये कि ये कार्ड कहाँ यूज हुआ है। क्योंकि आप सबको ये पता होगा कि जो भी हम लोग Credit card यूज करते हैं, कोई भी प्लेटफॉर्म पर यूज करते हैं तो उसका एक कोड होता है। लेकिन उससे पहले क्या होता था, मैनुअली बैंक चेक करता था कि आप इस Credit card को कहाँ यूज किए हो, और कभी-कभी मिस्टेक भी होता था तो आप सबको वहां पे रिवॉर्ड पॉइंट और कैशबैक भी मिल जाता था। लेकिन अभी दुनिया बदल चुका है, अभी एआई का जमाना आ चुका है। तो एआई में क्या होता है, आपको ऑटोमेटिकली उसको सब पता चल जाता है कि आज के डेट में आप कितना Credit card का बैलेंस यूज किए हो और कौन सा प्लेटफॉर्म पर यूज किए हो, वहां पे एलिजिबल कैशबैक के लिए है या रिवॉर्ड पॉइंट के लिए है या नहीं है, सब जानकारी एआई बैंक को दे देता है। लेकिन जब आप उसमें फंस जाओगे, जो कि आपको कुछ ही सेकंड लगता है उसको जानकारी देने में एआई को, क्योंकि आज के पता है कि एआई के दुनिया में वीडियो भी कुछ ही सेकंड में बन जाता है, अगर कुछ आप लिखना चाहते हो तो कुछ ही सेकंड में एआई आपको लिख के भी प्रोवाइड कर देता है। तो वही सब जानकारी आपको एआई जो है बैंक को दे देता है इंस्टेंटली। फिर आपको बैंक क्या करेंगे, इंस्टेंटली आपको Credit card को भी क्लोज कर देगा। सो अगर आप भी किसी भी तरीके से कैशबैक अर्निंग करने के चक्कर में अपने लिमिट को ज्यादा करके मंथली में अपने Credit card को यूज करते रहते हो कुछ कैशबैक अर्निंग करने के लिए, तो ये ज्यादा दिन तक नहीं जाने वाला है, आपका कार्ड परमानेंटली भी क्लोज हो सकता है। सो गाइस, ये छोटा सा अपडेट आया था बैंक के द्वारा, तो सोचा आप सबको बता दिया जाए, ताकि अगर आप भी Credit card को अगर गलत तरीके से यूज करते हो कुछ कैशबैक अर्निंग करने के लिए, तभी सावधान हो जाइए। अपने Credit card को जो है, जो बैंक आपको प्रोवाइड किया लिमिट, उसका ही तीस परसेंट चालीस परसेंट तक कैश यूज कीजिए, बाद बाकी अपने लिमिट को रखिए, ना कि कैशबैक अर्निंग करने के चक्कर में अपने Credit card को क्लोज करवा लीजिए। बाद बाकी आप लोग देख रहे थे Trickydharmendra यूट्यूब चैनल को, मैं आपके साथ था धर्मेंद्र। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।